2065 माँ सोधियेगे यवटा question ले रायागाशुू यू Unit 4, Fundamentals of Risk and Returns हो समंधित रहागाशा Suppose you hold a diversified portfolio consisting of a Rs. 10,000 investment in each of 12 different common stocks यवडा portfolio चा जस्माशा नहीं 12 वटा बेगलाबेकले stock मा लगानी गरीएगाशा रव प्रतेक stock को लगानी बनेको 10,000 टोटल इंवेस्टमेंट वने को, 10,000 x 12 हुने भायो रो टोटल इनवेस्टमेंट माय रहया का स्टाक सरू मद्दे दूखक नहीं, शेल गर्यिया नहीं, रोा तो स्टाक नहीं, रोा गर्यिया काःमा स्ट्रंपर 5 ४ब हाया मने, इट इत्सरूक को 10,000 रुपीजने रहरा कात इसको मतलब टोटल 20,000 रुपीज का स्टक से रुबिक्री गरियो र कोईशन ले बने अनुशार तो टोटल 20,000 रुपीज के फिरी नौय अवड़ा स्टक लाई पर्चेस गरिये को चा नविल बेंग को र पर्चेस गरिये को स्टक को बिटा चाई 1.75 रहाये को चा अब प्रस अनुशार आमी ले नौय पोर्फोलियो को बिटा क्याल्कुलेशन गर्नों पर्ने चा चाल्कुलेशन अफ न्यू पोर्फोलियो बिटा फस्त मां आमी लेखूं इन्वेस्टमेंट यहां लेखूं बिटा रह यहां इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट इन्टु बिटा तो यहां लेखनोर्स रिमाक्स एस तो प्रकार को एवटा टेवल क्रिएड गरूं इन्वेस्ट्मेंट मा आमी सग ओरिजिनल इन्वेस्ट्मेंट बने को 10,000 रूपीज को 12 बड़ा स्टक सेरू गर्दा आमरो टोटल इन्वेस्ट्मेंट बायो 1,20,000 एसको बिटा रहेको छा 1.18 इन्वेस्ट्मेंट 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 इ एवटा इस्टक आमेले शेल गरियू इक्वाल्स टू 10,000 यो जुन शेल गरियू एसको बीटा रहे कोछा 1 यो दीटा मल्लिप्लाई करता ही दिवायो माइनस 10,000 यो वनेको आमेले के गरेको शेल गरेको शोल्ड इस्टक को अवस्तात्तो गरेको और कुबनी एवडाया वेले श्टक शेल गराया चूं ति एसको पनी एमाउंट रहे कोछा 10,000 इक्वाल्स टू 10,000 रहे शको बीटा रहे कोछा 2 माइनस 10,000 इन्टू 2 माइनस 20,000 एसको पनी रिमाक्स मा शोल्ड लेहूं जुन दुयोटा श्टक शेल गरे रहा आया को अमाउंट चा और थाथ 20,000 रुपीज यो 20,000 रुपीज को चाए फेरे नौय आवडा श्टक पर्चेस गरिएको चा फूल अमाउंट को 20,000 इन्टू 1 इक्वाल्स टू 20,000 यो नौया पर्चेस गरिएको इस्टक को बिटा रहेको चा 1.75 इन्बेस्टमेंट इन्टू बिटा 20,000 इन्टू 1.75 35,000 यहां रिमाक्स मा लेखूं पर्चेस्ट अब आमिले यो इन्बेस्टमेंट को कलन रख investment into beta को कलन लाई sum गर्न पर्द छा investment को total भायो 1,20,000-10,000-10,000-20,000 यहां भायो 1,20,000 रा investment into beta को total sum 1,46,600 1,46,600 अब आमी new portfolio beta calculation को लागी यह वोटा formula लेखूं new portfolio beta equals to summation investment into beta divided by summation investment equals to investment into beta को टोटल वनने को 1,46,600 divided by investment को टोटल 1,20,000 equals to 1,46,600 divided by 1,20,000 यो आमरो new portfolio बिटा हो इस्तो टाइप प्रोपोजिशन लाइग एसे रिसाल गवार्म सक्नूंचा यो वीडियो मा एती नहीं हाइद